उड़ीसा सरकार के स्वास्थ्य मंत्री नवकिशोर दास को एक पुलिस पदाधिकारी ने गोली मार दी है। घटना उस समय हुई जब वह Jharsuguda के गांधी चौक में बीजू जनता दल कार्यालय का उद्घाटन करने पहुँचे थे। दोपहर करीब 12 बजे गांधी चौक पुलिस चौकी के अधिकारी ASI गोपाल दास ने उन पर गोली चला दी। गोली उनके सीने के बाएँ हिस्से में लगी। वह नीचे गिर गए। पुलिस अधिकारी इतने पर भी नहीं रुका। उसने फिर गोली चलाने की कोशिश की, लेकिन एक कार्यकर्ता के कंधे से हाथ टकराने से उसका हाथ ऊपर उठ गया और वहाँ मौजूद कार्यकर्ताओं ने हमलावर पुलिस पदाधिकारी को काबू में कर लिया। काबू में किए जाने के बाद भी वह फायरिंग करता रहा। बताया जा रहा है कि उसने पाँच फायरिंग की है। घटना के बाद हमलावर पुलिस पदाधिकारी की वहाँ मौजूद भीड़ ने बुरी तरह पिटाई कर दी। घायल मंत्री नवकिशोर दास को तत्काल स्थानीय अस्पताल ले जाया गया। प्राथमिक उपचार के बाद पुणे विशेष विमान से भुवनेश्वर स्थित अपोलो अस्पताल ले जाया गया। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने मंत्री नवकिशोर दास पर गोली चलाने के मामले की जाँच क्राइम ब्रांच से कराने का निर्देश दिया है। उन्होंने मंत्री के जल्द स्वस्थ होने की कामना की है। मंत्री पर गोली चलाए जाने की घटना के एक चश्मदीद ने बताया कि मंत्री के स्वागत के लिए काफी संख्या में लोग जुटे हुए थे। अचानक भीड़ से गोली चलाने की आवाज आई। जब तक कोई कुछ समझ पाता, तब तक ASI गोपाल दास मंत्री पर फायरिंग कर चुका था। उड़ीसा सरकार के मंत्री नवकिशोर दास के बारे में आपको जानना जरूरी है। संबलपुर में छात्र राजनीति से अपना राजनीतिक जीवन शुरू करने वाले नवकिशोर दास परिवार में पाँच भाई बहनों में तीसरे नंबर पर है। अस्सी के दशक में गंगाधर मेहर कॉलेज में पढ़ाई करते समय छात्र राजनीति में कदम रखा था। आपको बता दें कि नवकिशोर दास की गिनती उड़ीसा के प्रभावशाली नेताओं में होती है। अपनी संपत्ति को लेकर खासा चर्चित माने जाते हैं। उनके पास कई महँगी गाड़ियाँ हैं। जिस इलाके में उन्हें गोली मारी गई, वहाँ उनका खासा रसूख है। चार साल पहले तक वह कांग्रेस में थे। बीजद में शामिल होने के कुछ समय बाद ही उन्हें मंत्री पद मिला। Jharsuguda विधानसभा क्षेत्र से वह लगातार तीन बार से चुनाव जीत रहे हैं। कथित तौर पर महाराष्ट्र के शनि शिंगणापुर मंदिर में एक करोड़ रुपए से अधिक कीमत का सोने का कलश दान करने के बाद वह काफी चर्चा में रहे।